उसके लोगों के पीछे क्या कहानी है, ये बी उन्होंने उल्टा क्यों डिजाइन किया है और ये बंदर का मतलब क्या है भाई, क्या थी उनकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी, बिजनेस स्ट्रेटेजी आप हमें बताएंगे, और क्या मार्केटिंग स्ट्रेटेजी से उन्हें आउटकम मिला। तो कस्टमर्स तक पहुंचने के लिए उन्होंने डायरेक्ट और सिंपल तरीके का इस्तेमाल किया। तो मित्रों आपके लिए एक सवाल है, अभी दुनिया में जितनी भी अल्कोहलिक बेवरेजेस हैं, आज के टाइम पे सबसे ज्यादा कंज्यूम करने वाला अल्कोहलिक बेवरेज कौन सा है? कौन है सबसे पुराना जिसने प्रूव कर दिया है कि आपके किडनी स्टोन के लिए और आपकी हड्डियों को मजबूत करने के लिए ये बहुत तगड़ा है। और एम्स्टर्डम में जब वर्कर को सैलरी देने की बात आती है तो उनको ये बेवरेज पिलाया जाता है। और अगर आप पूरी अच्छे तरीके से इसके फैन है ना तो आप पहचान जाओगे मैं किसकी बात कर रहा हूँ, बियर। देखो यार, टाइम के हिसाब से ना धीरे धीरे चेंजेस आते गए बियर के वेरिएंट्स में। क्राफ्ट बियर उनमें से एक है। क्राफ्ट बियर्स जो होते हैं, एक तो उनकी क्वालिटी अच्छी होती है, ऊपर से वो सस्टेनेबल इनोवेशन पे काम करते हैं। तो आज हम उसी ब्रांड की बात करेंगे जो इंडिया में सबसे ज्यादा यूज करने वाला बियर ब्रांड बन चुका है। उसकी पूरी स्टोरी जानेंगे, उसके लोगों के पीछे क्या कहानी है, ये बी उन्होंने उल्टा क्यों डिजाइन किया है और ये बंदर का मतलब क्या है भाई, क्या थी उनकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी, बिजनेस स्ट्रेटेजी आप हमें बताएंगे, और क्या मार्केटिंग स्ट्रेटेजी से उन्हें आउटकम मिला। ए से लेके जेड तक ये रिव्यू होने वाला है bira91 का, बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है ये। तो मित्रों आइए जानते हैं स्टोरी क्या थी इसके पीछे। क्राफ्ट बियर जब इंडिया के अंदर इंट्रोड्यूस हुआ तो वो bira91 के साथ ही हुआ, एक सिंपल और एक ब्रिलियंट business model के साथ। चलिए आइए जानते हैं स्टोरी क्या थी इसके पीछे। जब अंकुर जैन ने अपनी बैचलर डिग्री कंप्लीट करी कंप्यूटर इंजीनियरिंग के फील्ड में शिकागो से, वहां से उनकी एंटरप्रेन्योरियल जर्नी स्टार्ट हुई जो हेल्थ केयर इंफॉर्मेशन स्टार्टअप तक पहुंची। लेकिन उसी के साथ उन्होंने आगे जाके एक कंपनी का उद्घाटन किया जिसका नाम था सेरेना बेवरेजेस 2009 में, जो कि इंपोर्ट करता था और डिस्ट्रीब्यूट करता था प्रीमियम क्राफ्ट बियर्स के ब्रांड को बेल्जियम से जर्मनी, जर्मनी से यूनाइटेड स्टेट्स, फिर दिल्ली, मुंबई, बेंगलोर। 330 ml की बोतल्स होती थी उस जमाने में। खैर, सेरेना बेवरेजेस जो है आज के टाइम पे B9 beverages के नाम से जाना जाता है, जो कि अब इंपोर्ट और डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी बन चुकी है, जिन्होंने ओन किया इंडिया के पहले लार्जेस्ट बियर डिस्पेंस नेटवर्क को रेस्टोरेंट्स और बार्स के अंदर। और उनका पोर्टफोलियो इतना शानदार था जहां पर 20 अलग अलग तरीके के अलग ब्रांड्स के बियर्स देखने को मिलते थे और उनके स्टाइल भी अलग थे। अंकुर ने पोटेंशियल देख लिया था इंडिया मार्केट के अंदर कि क्या पोटेंशियल है यहाँ पर, ये लंबी लंबी लाइनें लगी हुई हैं। और उस वक्त जो था वो इंडिया ग्रोइंग मार्केट माना जाता था हर कंपनी के लिए, लेकिन इंडियन मार्केट कहाँ किसी को टिकने देती है। पहले 3 साल जब जैन साहब आए यहाँ पर तो वो बियर की मार्केट के बारे में ही सोचने लगे, उसके समझने लगे, मार्केट को एनालाइज करने लगे और यूरोप जाके अलग तरीके की एग्जॉटिक बियर्स वो चुनने लगे जो वो इंडियन मार्केट को दे सके, इंडियन मार्केट के लिए बना सके।
यानी सीधी सी बात है, वो अपनी ब्रांड वैल्यू बनाना चाहते थे। फिर क्या था, बियर बनाने से पहले उन्होंने पूरा एक एनवायरनमेंट तैयार किया जहां पर वो सीख सकें और इस बिजनेस के ऊपर आ सकें। तो उन्होंने स्पेशलाइजेशन की क्राफ्ट बियर को बनाने के लिए। अब ये क्राफ्ट बियर किस बला का नाम है और होता क्या है? ये क्राफ्ट बियर जो होता है दोस्तों, वो ट्रेडिशनली या आप कह सकते हैं नॉन मैकेनाइज्ड तरीका होता है बियर्स को बनाने का, जो भट्टी में बनाई जाती है। लेकिन उन्होंने चुना क्यों इसे? 2014-15 में इंडिया 270 मिलियन केस इस्तेमाल करता था बियर्स के, और ये पूरा जो एस्टिमेट था वो छोटी भट्टियों के साथ मिलकर था, जो कि इतनी मेहनत करने के बाद सिर्फ 1% बना सकते थे पूरी मार्केट के लिए, जिसे एक ही कंपनी डोमिनेट करती थी, यूनाइटेड ब्रेवरीज लिमिटेड UBL। तो उन्होंने यहाँ पर अपॉर्चुनिटी देख ली थी कि हाँ, यहाँ एक कंपनी है, एक मार्केट कॉम्पिटिटर है, घुसने का सही मौका है। 2014 में उन्होंने सीड फंडिंग उठाई, जो कि वो बताते हैं मैंने अपने कॉलेज के दोस्तों से कलेक्ट किए, 6 अलग अलग दोस्तों से कलेक्ट किए $1 मिलियन अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए, दोनों घुटनों पे खड़ा करने के लिए, और बनाई उन्होंने अपनी ही बॉटल्ड क्राफ्ट बियर। और 2015 में जाके उन्होंने नाम रखा bira91। लेकिन बीरा ही क्यों? देखो यार, ऐसा था कि पहले जो इसका नाम था वो था बीरू, भिड़ू नहीं बीरू, जो कि बियर का जो था वो जेनेरिक नेम होता है जापान में, लेकिन रजिस्ट्रेशन प्रॉब्लम्स की वजह से जापान में वो अलाउड नहीं थे, तो उन्होंने डिसाइड किया कि इसका नाम बीरा रख देते हैं। आप यकीन नहीं करेंगे, सिर्फ ब्रांडिंग करते समय ही उनकी टीम को 9 महीने से ज्यादा का वक्त लगा, जिसमें ब्रांडिंग एक्सरसाइज हो गई, इंक्लूडिंग उन्होंने नाम सोचने में ही इतना टाइम लगाया, मैस्कॉट, कलर्स क्या होने चाहिए, पैकेजिंग क्या होगी, वो सब कुछ, यानी एक प्रॉपर बिजनेस प्लान। बीरा का मतलब होता है ब्रदर नॉर्थ इंडिया में। ये नाम इंडियन अपीलिंग बहुत ज्यादा लग रहा था। और 91 का मतलब क्या? 91 यानी इंडिया का कोड, कंट्री कोड, और यहीं से ये फैमिलियर लगना चालू हो जाता है। जहां पर उल्टे बी का मतलब क्या है, लोग आज तक उनसे पूछते हैं। अकॉर्डिंग टू जैन साहब, बी जो है वो स्पिरिट दर्शाता है रेबेलियंस की, जो अगेंस्ट है कन्वेंशनल बियर के साथ जो मार्केट में अवेलेबल है। और मैस्कॉट यानी वो बंदर, मंकी, वो क्यों है इस लोगों के अंदर? क्योंकि हमारे सबके अंदर एक बंदर छुपा है। वैसे हमारे अंदर भी है, सब्सक्राइब करके देखिए है कि नहीं, और बेल आइकन को जरा उचका के बताइए ऑल के निशान पे। तो वहीं से ये नाम पड़ गया bira91। अब आते हैं मार्केटिंग की तरफ। bira91 उस वक्त दो फ्लेवर्स में अवेलेबल था, बीरा व्हाइट एले और बीरा ब्लॉन्ड लेगर। व्हाइट एले का मतलब व्हीट बियर, जिसमें बिटरनेस कम होती है और सॉफ्ट वो ज्यादा होती है, जिसका टेस्ट थोड़ा स्वीट और थोड़ा खट्टा जरूर लगता है नॉर्मल बियर के कंपैरिजन में। और bira91 ब्लॉन्ड लेगर वो कन्वेंशनल थी अदर वेरिएंट्स के साथ भी, यानी टेस्ट और कलर तो उसका डिफरेंट रहता ही है, लेकिन उसमें थोड़ी सी खटास डाली जाती है। देखो यार, मैं कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ और मैंने कोई पी नहीं है, तो मेरे को गलत मत समझना, इसका टेस्ट वेरी कर सकता है। अगर आपने ट्राई किया है तो कमेंट बॉक्स में बताने में क्या हर्ज है। तो इन्होंने मार्केटिंग स्ट्रेटेजी क्या लगाई, bira91 सेल कर रहे थे ऐसी बियर जो आज तक मार्केट में अवेलेबल नहीं हुई थी, यानी इनको मिल गया फर्स्ट मूवर एडवांटेज। यहाँ तक कि कलर और टेस्ट में भी इसका कोई कंपैरिजन ही नहीं था। इनका एम सिर्फ इतना था कि वो गैप को फिल कर दे मार्केट के अंदर, जिससे अनऑर्थोडॉक्स और अनकन्वेंशनल और एक फन ब्रांड बन जाए बियर का। हालांकि bira91 की टारगेट ऑडियंस यूथ ही था। वो चाहते थे कि यंग अर्बन इंडियन कंज्यूमर्स के हाथों तक वो पहुंच जाएं और इस चीज में उनका डिजाइन काम करता है और one of the major roles में आता है। अगर आप एक प्रोडक्ट की बात करें तो अगर आप मार्केट में उतार रहे हैं तो आपका प्रोडक्ट का डिजाइन और उसे बेस्ट होना बहुत जरूरी है, क्योंकि वहीं से ही आपकी मार्केटिंग स्टार्ट हो जाती है। तो कस्टमर्स तक पहुंचने के लिए उन्होंने डायरेक्ट और सिंपल तरीके का इस्तेमाल किया और जैसा कि हमें पता है कि डायरेक्ट अल्कोहल की एड्स दिखाना बैन है इंडिया के अंदर, तो उन्होंने फोकस किया सिर्फ डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर। ये बड़ी कमाल की उन्होंने स्ट्रेटेजी लगाई, डिस्ट्रीब्यूट ही इतना कर दो कि हर आदमी के हाथ में ही वही होगी तो अपने आप ही मार्केटिंग हो जाएगी। तो इसकी वजह से उन्होंने कोई भी मार्केटिंग कैंपेन का इस्तेमाल ही नहीं किया और कोई भी ट्रिक नहीं लगाई उन्होंने। लेकिन किया क्या उन्होंने, अपना ही प्रोडक्ट को बहुत से पब्स में बेचकर वो फीडबैक लेते थे और फीडबैक के फॉर्म में ही लोग उन्हें एक्सेप्ट करते थे और और लोगों को बताते थे। यानी डायरेक्ट मार्केटिंग वैसी ही हो जाती थी जिसे हम कहते हैं माउथ पब्लिसिटी। और इस मार्केटिंग का आउटकम ऐसा आया कि उन्होंने महाराष्ट्र और राजस्थान में दोनों जगह अपने मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स खोल लिए और 10,000 केसेस तो वो अकेले दिल्ली में ही सेल करने लगे और लगभग 35,000 केसेस हर महीने मुंबई, बेंगलोर, कोलकाता, गोवा, पुणे, चंडीगढ़, कौन सी जगह नहीं बची भाई, जो कि पेनिट्रेट कर चुके थे लगभग 70% मार्केट के अंदर। और उसके बाद यही नहीं रुके, उन्होंने दो और वेरिएंट्स फ्लेवर्स लॉन्च किए, bira91 लाइट और bira91 स्ट्रॉन्ग। और मुझे बताने की जरूरत नहीं है लाइट और स्ट्रॉन्ग में क्या अंतर है। और अगर आप समझ रहे हैं कि बिजनेस स्ट्रेटेजी भी मैं ही बताऊंगा तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, क्योंकि मेरा काम सिर्फ आपको दिखाना ही नहीं, आपको एजुकेट करना भी है स्टार्टअप के ऊपर। लेकिन खैर, एक ऐसा कैफे भी है जिसका आइडिया कॉन्सेप्ट इतना यूनिक है कि हर लोग अब वही इस्तेमाल करना चाहते हैं। वो वीडियो लेफ्ट साइड में देख लीजिए और हमारी पिछली वीडियो देखना चाहते हैं तो वो वीडियो राइट साइड में। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बी बिजी।